हरे किष्णा तो अभी आपको जो परिचाय दे रहे थे हमारे साथ में जो सेवा करते हैं ये किष्णा देवी के सगे भाई हैं और अभी आजीवन ये भक्त बने हुए हैं हरे किष्णा अंदुरन के तो ये बहुत बड़ा स्वभाग है इनके परिवार का और किष्णा देवी का भी बहुत बड़ा स्वभाग है कि उनके घर का एक व्यक्ति पूर्ण जीवन समर्पित कर चुका है भगवान किष्ण की सेवा में तो ये हरे किष्णा अंदुलन इसली चेतन्य महा प्रुभू ने प्रारम दिया था आज से 550 साल पहले और 5000 साल पहले जो गीता का उप्देश दिया था उस गीता के उप्देश को लोग नहीं समझ पाए और कई लोगों ने उसे तोड़ा मरोडा और किष्णा की सरण ना ले करके गीता के संदेश के कई अलग-अलग प्रकार के अर्थ किये इसलिए स्वयम स्री किष्णा चैतन्य महा रोप में हमें बताया सिखाया तो गीता का जो संदेश है भगवान किष्णा कहते हैं कि सर्वधर्माण परीत्य जे मामेकं सरनम्ब्रज सत धर्म का त्या करके मेरी सरन में आओ तो अब हम लोग नहीं समझ पाते कि कि एक सलन कैसे लें तो वहीं स्री किष्णा चैतन्य महा प्रफु की रोप में आये तो नहों ने सरण लेने की बड़ी सरल विधी बताई और वो सरल विधी क्या है कि हम सोला नामों का केड़तन करें और ये भगमान कृष्ण ने जो संदेश दिया ये पहले से ही सास्त्रों में है जो कली संत्रन अपने संद में बताया गया है ये ती कि जो सोला नाम है ये कल्यों के समस्ते पापों का नास करने वाले हैं और इस से बढ़कर के उपाय समस्ते वेदों में नहीं है तो भगवान कृष्ण स्वयम चैतन महा प्रफु की रोप में आये और नहों ने कहा कि हम नाम की सरण लें तो भगवान से हमारे संबंद ऐसे कि हम जोडने पाते हैं भगवान के साथ अपने संबंद को हम जोडने पाते हैं लेकिन भगवान की किरपा से उन्होंने अपना जो नाम दिया है तो इस से हम भगवान की सरण ले सकते हैं भगवान की बहुत बड़ी किरपा है जो उन्होंने अपना नाम दिया नाम ना मकार आपने अपने बहुत से नाम दिये और अपने नामों में अपने समस्त सक्तियां अर्पित कर दिये हैं अपने नामों में समस्त सक्तियां अर्पित कर दिये हैं तत्रार्पिता अनियमिता इस्मरने नकाला और उन नामों का इस्मरन करने के लिए कोई समय का नियम नहीं बनाया एताद रिशी तव क्रिपा भगवन ममादन तो आपकी इतनी क्रिपा है कि आपने ये नाम दिया मुझे और कोई नियम नहीं दिया कि नाम का जब इस समय नहीं करना चाहिए इस जगए नहीं करना चाहिए हर समय आप कर सकते हैं नाम का जब और हर समय हर जगे कर सकते हैं और हर विक्ति कर सकता है लेकिन दुर देव लेकिन हमारा दुर भाग है हमारा दुर भाग है कि हम नियम बनाते हैं कि इस समय नाम नहीं लेना चाहिए इस जगे नाम नहीं लेना चाहिए तो हमारा अनुराग नहीं है इसलिए हम नाम के नियम बनाते हैं कि इस समय नाम नहीं लेना उस समय नाम नहीं लेना इस जगए नाम नहीं लेना तो हर जगए और हर समय आप नाम ले सकते हैं भगवान ने कोई ऐसा नियम नहीं बनाया तो यह हमारा दुर्भाग है कि हम नियम बनाते हैं तो यह जो हरे किसा अंदूलन है यह एक पिरचार का अंदूलन है जिसमें कि सबसे पहले हमें भगवतीता का संदेश बताया जाता है कि हम यह सरीर नहीं है यह सरीर छुटने के बाद हमारा नास नहीं होता है देही नित्यम अवध्योयम देहे सरवस्य भारत है जो देही है सरीर के अंदर जो देही है तो वो नित्य अवध्य है उसका बद नहीं होता है वो नश्ट नहीं होता है देहे सरवस्य भारत है तसमात सरवाने भूतानी तो तुम शोचे तो मरहजी इसकी किसी भी प्राणे के लिए सोग करने की आवशक्ता नहीं है तो सरीर छूटने के बाद सरीर जो देही है जो जीवात्मा है उसको दूसर सरीर प्राप्त होता है तो इसमें कोई कठनाई नहीं है समझने की जिस प्रकार से इस जीवन में हमें बच्पन के अवस्था प्राप्त होती है फिर जबाने के अवस्था प्राप्त होती है फिर बढ़ापी के अवस्था प्राप्त होती है तो आप सोचिए कि जब आपका सरीर 20 साल पहले था कैसा था अभी वो सरीर नहीं है बिल्कुल सरीर आपका बदल चुका है आपको बिल्कुल दूसर सरीर प्राप्त हुआ है कोई भी चीज वैसी नहीं है जो बीज साल पहले थी कुमार अवस्था जो बच्बन के अवस्था में सरीर होता है जवानी के अवस्था में वैसा कुछ भी नहीं होता है बिलकुल बदल चुका है फिर भी आप चित्र देखते हैं 20 साल पहले का तो आप क्या कहते हैं मैं यही हूँ तो वो क्या चीज है जिसे आप कहते हैं कि मैं यही हूँ जो बदला नहीं है जिस पर बिचार कर ये और आज से बीच साल बाद अगर आप रहेंगे तो सरीर बिलकुल दूसरा होगा कुछ भी नहीं रहेगा यह सरीर है वैसा कुछ भी नहीं है बीच साल के बाद सरीर बिलकुल बदल जाएगा फिर भी आप कहेंगे मैं यही हूँ तो वो क्या चीज है जो नहीं बदल रही है तो भगवान कहते हैं कि आप नहीं बदल रहे हैं तथा देहांतर प्राप्तिर धीरस तत्रनम हो जाती तो इसी प्रकार से दूसरा सरीर प्राप्त होता है तो जो धीर ब्यक्ति है वो इसमें भ्रमित नहीं होता है वो नहीं सोचता है कि खतम हो जाएंगे तो हम सामान नभास बोलते हैं कि वो खतम हो गए, समाथ हो गए, वो नहीं रहे इस तरह की बाते हम बोलते हैं लेकर जो धीर बेक्ती होता है तो ऐसा नहीं बोलता कि खतम कि हम जो है खतम हो जाएंगे आप खतम हो जाएंगे वागवान केते हैं ना तो कभी ऐसा समय था जब मैं नहीं था या तुम नहीं थे या ये सब लोग नहीं थे हमारा जो बेक्तिकत जीवन है हमारी जो बेक्तिकत सत्त है वो कभी समात नहीं होती है हमेशा हमारा बेक्तित तु रहा है तो ना कभी ऐसा समय होगा जब हम सब लोग नहीं रहेंगे कि ये वर हम सरीर बदलते हैं लेकिन हम नहीं बदलते हैं लेकर फिर एक बड़ी दुर्गती की बात है कि हम सरीर बदलते हैं तो हम सरीर क्यों बदलते हैं हमें जनम मरन नहीं प्राप्थ होता है हमारा जनम मरन नहीं होता है लेकिन जनम मरन का कष्ट हमें भोगना पड़ता है तो जीव आत्मा का जनम और मरन नहीं होता है लेकिन जनम मरन का जो कष्ट भोगना पड़ता है यह हमें भहते शरीर प्राप्त होता है तो यह एक दूरतशा की स्थिति है जो नहीं होना चाहिए तो यह कारण क्या है कि हम बार बार सरीर बदल रहे हैं चुलासिला की उनियों म बार बार सरी बदल रहे हैं और जनम के बाद मरन फिर मरन फिर जनम फिर मरन इस प्रकार से जनम मरन का जो क्रम है यह हमारे साथ क्यों हो रहा है तो एक यह प्रिश्ण है तो गीता में भगवान कहते है यह जीव जो है मेरा अंस है तो भगवान स्री किष्ण के रहे हैं कि यह जीव मेरा अंस है और अंस का कारी है अंसी की सेवा करना तो हमारा कारी है कि हम स्री किष्ण की सेवा करें तो हम अगर स्री किष्ण की सेवा से विमुख होते हैं किष्ण भूलिया जीव भोग तो निकट में ही स्थित माया है वसे तुरंथी जपट के पकड़ लेती है दबोज लेती है तो ये माया का ही ये कारी है जो हमें बार बार सरीर प्राप्थ होता है जनम मरन का रोग लगा हुआ है तो ये रोग जो है हमें क्यों लगा हुआ है कि हम कृष्ण की सेवा नहीं करत जबघते हैं अगर हमारे अंदर इछह होती है कि मेरे सेवा करें कि अ मुझे अपनी सेवा में लगाईए तो जन्वरं का रोक दुरंट समाब्त हो जाएगा किष्णा कहते हैं ये मेरी जो माया है ये तीन गुणों वाली है तीन गुणों से बांदेती है और ये बड़ी दुस्तर है इस से आप छूट नहीं सकते इसके बंधन से आप छूट नहीं सकते मामेव ये प्रपत्यन दे माया मेताम दरन दे जो मेरी केवल एक मेरी सरण में आते हैं वे इस माया से छोट पाते हैं तो हमें किसी की सरण लेने है और किसी की सरण लेनी का जो बहुत सरल तरीका जो ब्यभारिक तरीका है वो क्या है सोला नाम का जब करना तो हम लोग सोला नाम का जब करते हैं तो ज़िए भगवान के तो बहुत से नाम है अनेक नाम है उनमें समत्व सक्तियां भगवान ने डाली है परण तो फिर भी अब ठीक है ठीक रहन दीजे जैसे चलने चलने दे परण तो फिर भी ये जो सोला नाम है यह बिशेष है इती सोडिसक्रम नाम नाम तली किलमस नास्तरम यह बिशेष है नाता पर तर उपाया सर्ववेदेशु दिर्शिति इन से बढ़ करके कोई उपाया समझते वेदों में नहीं है नहीं हमें सुला नाम पृण है हरे किश्ण खिशला नाम हरे storm की वह रही हरी राम तो इससे सरल और कुछ नहीं हो सकता भगवान कोई उपाय अगर हमें बताएं तो इससे सरल कोई उपाय नहीं हो सकता और चुकि प्रहुपाद जो यहां पर जिनका चित रखा हुआ है इन्होंने भगवान का संदेश पूरी संसार में फिलाया और अपनी ओर से कुछ नहीं चुड़ा और कुछ भी निकाला नहीं इसलिए यह संदेश पूरी दुनिया में फिलाया है और लोग इससे लाव उठा रहे हैं और तुरंत परिनाम भी प्राप्थ होता है इसमें प्रतेक्ष परिनाम प्राप्थ होता है और जहाँ जहाँ प्रहुपाद गए वहाँ वहाँ लोगों ने इस हरी नाम को स्विकार किया और लोगों का जीवन पवित्र हुआ एक तो प्रतेक्ष प्रमान ये है कि जहाँ जहाँ प्रहुपाद ने ये हरी नाम फिलाया वहाँ वहाँ लोगों के जो दुरवेशन है वो बड़ी जल्दी छोड़ गए बड़ी जल्दी छोड़ गए यसे अमेरीकी सरकार तो करोन डॉलर ने खर्चा कर रही थी कि नसा कैसे छोड़े लेकिन तो भी नसा नहीं छोड़ा पाई लेकिन प्रहुपाद ने ये नाम दिय ये हरे किस अंदूलन फेलाया और लोगों को नसा छोड़ गया तो अमरीकी सरकार ने भी इस अंदूलन का स्वागत किया हालां कि नसा छोड़ना ये कोई बहुत बड़ी उपलब्दी नहीं है नाम से जो लाब होता है ये तो किस्ने प्रेम की बढ़त बड़ी उपलब्द नहीं है तो उनके वड़ी जल्दी बिशंदूर हो जाते है और ये प्रतियक्ष ये परिणाम प्राप्ध होता है लेकिन इस से बड़कर करके लाब वो क्या है कि हमहें किसे साथ समन्द जुड़ता है भ高वान के साथ हमारा समन जुड़ता है तो ये जो भरिणाम है ये हम अभी आपके सामने बिवारिक रूप से करेंगे कि हरि नाम दो प्रकार से हम लोग करते हैं। एक तो हरि नाम करते हैं कीरतन के रूप में कि माइक पर जैसे मैं गाऊंगा फिर आप लोग मेरे पीछे गाएंगे। एक तरीका तो यह हरी नाम का है, जिसे संकीर्दन कहते हैं, दूसरा हरी नाम का दो तरीका है, वो माला पर जब करना है, और माला पर जब हम लोग जब करते हैं, तो इसमें इतनी सुमिता होती है, कि आप जहां भी बैठे हैं, जहां खड़े हैं, अगर चल रहे हैं, और घर के बाहर हैं ओफिस में भी है तो हमारी ओर से कोई सिकायत नहीं है कि आप ओफिस में ना करें ओफिस में अगर कोई सिकायत करें तो अलग बात है कि हमारी ओर से आप ओफिस में भी कर सकते है और माजार में भी कर सकते है शलक में गाड़ी चलाते ही भी कर सकते हैं और सोते ही भी कर सकते हैं बैठे ही भी कर सकते हैं तो हर समय आप ये नाम कर सकते हैं तो माला पर जब करने की जो विदी है एक ऐसी विदी है जो कि बहुत बिवारिक है तो आप लोग देखते हैं हरे के सांदूरन के जो भक्त होते हैं तो उनके गले में एक ठैली रहती है और ठैली के अंदर एक जब माला रहती है एक जब माला रहती है और इस जब माला में 108 मन के होते हैं 108 मन को में एक मन का सबसे बड़ा होता है तो उसको छोड़ करके हम हरे किसमंत्र का जब करना शुरू करते हैं तो जब हम माला पर जब करते हैं तो प्रतेग मन के पर ये सोला नाम बोलते हैं लेकिन सबसे पहले माला के पहले हम पांच नाम बोलते हैं जिसे कहते हैं पंच तत्व मंत्र ये पांस नाम चैतना महाप्रुह और उनके संगियों के हैं जिनके द्वारा हमारे अपराद दूर होते हैं जो नाम के जब में होने वाले हैं तो हम आप से अभी एक माला जब कराएंगे, जिनके पास माला नहीं है तो मिला माला के बोलें, जिनके पास माला है वो माला पर बोलें, लेकिन हर माला के पहले हम एक मंत्र आप लोगों को बुलवाएंगे, आप बोलिये मेरे पीछे, ये पांच नाम हैं जो कि नाम के अपरा गौर्भक्त प्रिन्दा तो देखिए ये जो पांच नाम हैं ये छपे हुए भी आपको मिल जाएंगे और अगर आपको ना मिलें तो किसी से भी आप लिखवा लीजे ये पांच नाम जब तक आपको याद ना हो तब तक आपके पांच लिखे होने चाहिए और हर माला की पह और उनके संगियों के हैं जिनके द्वारा हम नाम के अपरादों से छोड़ते हैं जब माला पर जाब करते हैं तो ये पांस नाम आपने मेरे साथ बोले अब हम लोग एक साथ बोलेंगे तो ये जो जो सोला नाम है हम जाब करेंगे तो आप लोग मेरे साथ बोलें ठीक है? आपके पास अकर माला नहीं है तो अभी एक सुवाड की संख्या आपके हो जाएगी अब मेरे साथ बोलेंगे और ये जो एक माला जब है अभी हम लोग जो करेंगे ये कृष्णा देवी के लिए करेंगे कि उनको भगवान कृष्ण के चरणों की प्राप्ति हो उसके लिए आप लोग जो उनके सुब जिन तक है जो यहां पर एकत्रत हुए हैं उनके याद में तो उन सब के लिए हमारी ये प्राटना है कि आप लोग बोलिए और आपको बोलना है तो मुझ खोलना है आपको मुझ से आवाज नकालनी है आपको कान खोलना है कान से सुनना है तो ये जो है नाम है ये रक्षा करेंगे अभी हम कृष्णा देवी की रक्षा के लिए भग्मान कृष्ण के चरणों में उनको सेवा प्राप्त हो इसके लिए हम जाब कर रहे हैं आप लोग भी जाब कर रहे हैं एक माला इसके बाद फिर आप लोग अपनी सुरक्षा के लिए भी हमारी प्रारतना है कि रोज करें कि हमारी आप से यही मांग है यही हमारी आप से भिख्षा है कि 24 घंटे में कम से कम एक माला जब करिए अगर एक माला आपके पास माला नहीं है और 108 की संख्या गिनने में कटनाई है तो 10 मिनट कर समय नकालिए तो 10 मिनट समय आप नकालिए और आप इसी प्रकार से बोले जैसे अभी हम बोलेंगे ठीक है तो आप सब लोग मेरे साथ बोलेंगे हमारा भ्यास है तो हम जल्दी बोल पाते हैं आपका भ्यास नहीं है तो भी आप प्रियास करिए मेरे साथ बोलने का तो सब लोग मेरे साथ बोलिए किसने हर राम राम रॉम्य। हरे किस्ना हरे किस्ना किस्ना हरे हरे राम हरे राम राम हरे थे सारह घर राम रो अजयजा हरे राम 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 रहे है .. सबस्क्तिस आपसेश्टने करशेशने अंडराम लग्म करफें से उससे झाला रे राम राम रूरि ten भीटार्र आज उसे दें हरे किसना हरे किसना हरे राम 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 रहे हरे किसना हरे किसना हरे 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 राम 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 रहे हरे किसना हरे किसना हरे राम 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 रहे हरे किसना हरे किसना हरे राम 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 रहे हरे किसना हरे किसना हरे राम र किसना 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 हरी यरी दामरी दामरामरी हरी हरी किसना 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 हरी यरी दामरी दामरामरी हरी हरी किसना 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 हरी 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 द Hare Krishna, Hare Krishna, Hare Krishna, Hare Hare, हरी ताम हरी किस qui ने किस ने कि यूरी राम बहुंओ Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Ramadhi, Ram, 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 Hare Hare. Hare Krishna, Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna, Hare Hare, Ram, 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 Hare Hare. Hare Krishna, Hare Krishna, Hare Hare, Ram, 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 Hare Hare. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna, Hare Hare, Ram, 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 Hare Hare. Hare Krishna, Hare Krishna, Hare Hare, Ram, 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 Hare Hare. Hare Krishna, Hare Krishna, Hare Hare, Ram, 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 Hare Hare. Hare Krishna, Hare Krishna, Hare Hare, Ram, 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 Hare Hare. Hare Krishna, Hare Krishna, Hare Hare, Ram, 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 Hare Hare. Hare Krishna, Hare Krishna, Hare Hare, Ram, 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 Hare Hare. Hare Krishna, Hare Krishna, Hare Hare, Ram, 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 Hare Hare. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Ram, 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 Hare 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 Krishna, Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna, Hare Hare, Ram, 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 Hare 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 Krishna, Hare Krishna, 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 Hare Hare, Ram, Ram, Ram हरे किशना हरे किशना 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 हरे लाम राम राम रहे हरे किशना हरे किशना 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 हरे लाम राम रहे हरे किशना हरे किशना किशना हरे लाम राम राम रहे हरे किशना हरे किशना किशना हरे लाम राम राम रहे हरे किशना हरे किशना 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 हरे लाम राम र तो ये अभी हमने जो जब किया है एक सो आठ बार के महामंत्र का जब किया है आपके साथ जब किया है कि स्रीमति कृष्ण देवी को भगवान स्रीकृष्ण के चलनों की सेवा प्राप्थो इसके लिए हमने किया है और अब हमारी आपसे ही प्रार्थना है कि अपने लिए आप रुख जब करें जितना करें उतना ही कम है इसकी कोई सीमा नहीं है कि आप कितना अधिक सेदिक करते हैं कोई सीमा नहीं है आप दिनदाद करिए इन कम से कम का नियम है हम कम से कम का नियम मनाते हैं जो हरे किस्षान दोलन के समर्पित भागते हैं, वो कम से कम 16 माला जब करते हैं, अभी हमने एक माला जब किया है, तो 16 माला जब करते हैं, लेकिन आप से हमारी यह प्रादना है, कि कम से कम एक माला जब करिए, माला आपको प्राप्थ हो सकती है, आप निकट के जो हरे किष्ण का केंदर है, मंदिर है, वहाँ से आप माला प्राप कर सकते हैं, जिसमें 108 मन के होते हैं, लेकिन अगर आपको माला करने में अगर अशुविदा है, कोई रुची नहीं है, तो आप घड़ी से समय देख करके 10 मिनिट का समय नकालिए, 24 घंटे मे किसे कम से कम 10 मिनिट का समय नकालिए, और वो समय क्या है, अपने लिए है, आप अपने लिए क्या कर रहे हैं, आप जो कुछ भी कर रहे हैं, तो सब यहाँ छोड़ के जाएंगे, कुछ भी साथ नहीं जाएगा, ये साथ में क्या जाएगा, तो जो आपके साथ में जाएग वो तो आप करने रहे, तो ये आपके साथ जाएगा, प्रान प्रयान पाथेयम, ये पाथे है, प्रान प्रयान के समय पाथे है, पाथे का मतलब है, जब कोई यात्रा आप करते हैं, तो आप सामान टेक करते हैं, तैयारी करते हैं, कि क्या क्या सामान आपको लगेगा, यात्र जब सरीर छोड़ेंगे तो आपकी एक यात्रा है जो की बिलकुन अनिश्चत है आपको कुछ भी पता नहीं है लेकिन निश्चत है यात्रा निश्चत है लेकिन आपको कुछ पता नहीं है कि कहां आप जाएंगे कैसी गती आपको प्राप्त होगी तो इसके लिए आपके पा यात्रा जो सरीर छोड़ने के माँ जो आपकी यात्रा जो आपकी सुरू होगी इसके यात्रा के लिए आपके माँ जो धन संपत्ति होनी चाहिए को कौन सी है वो यह है यह जो नाम की संपत्ति है यह आपकी अपने अपनी संपत्ति है जो आपके साथ जाएगी आपका बैंक balance जितना भी है वो आपके साथ नहीं जाएगा कुछ भी साथ नहीं जाएगा घर, मकान, पत्नी कुछ भी साथ नहीं जाएगा लेकिन जो अपने साथ जाएगा वो हमारी आपसे पराड़ना है कि आप उसका bank balance बनाओ ये bank balance आपके साथ जाएगा और अगर आपका परियाप्त बैलेंस हो गया, तो आप भगवान के धामे जा सकते हैं, पर्मानेंट भगवान के धामे जा सकते हैं, जहांकि 700 जीवन पराप्त होता है, भगवान के सेवा पराप्त होती है, और आध्यात्मिक सरीर पराप्त होता है, जहां मृत्यू नहीं है, चरीर है, लेकिमर क्यूंड़ नहीं भढ़ापनी, ऐसा अधियात मेंकी सरीर प्राप्त होता है, भगवान के धाम में गववए हैं, और गोपियां हैं, उनके सक्का हैं, उनके माता-पिता हैं, और भगवान के साथ, आपके पांस प्रकार के संबंदों में से कोई संबंद आपका है जो की सुपतवस्था में है और वो संबंद आपको अगर वहाँ पराप्थ होगा तो उसी प्रकार का सरीर पराप्थ होगा भगवान के साथ आपका या तो सखा का संबंध है या माता पिता जैसा संबंध है या सखी का संबंध है या सांत रस्में जो पसु पक्षी है वो उनका संबंध है तो पांस प्रकार के जो संबंध है पांस प्रकार के जुरस है उनमें से कोई न कोई एक संबंध आपका सवस्था में यदि वह जागरत हो जाए और आप भगवान के धाम में चले जाए तो पूरी सफलता जीवन के प्राप्त हो गई लेकिन अगर जीवन की पूरी सफलता नहीं प्राप्त होई तो चिंता मत करिए कि आपकी दुर्गति होगी ऐसी बात नहीं है तो भी दुर्गति नहीं होगी आपको उच्छे लोगों में स्थान प्राप्थ होगा प्राप पुन्यकरताम लोकान उसे त्वा शार्शती समा तो पुन्यवानों के लोगों में जाएंगे और वहां बहुत समय तक रह कर गे सुची नाम सुरी मताम यहे योगे भ्रेष्टो भी जाएते तो पवित्र घर में जन्म होगा और धन्वान के घर में जन्म होगा अथवा योगी नाम एव कुले भवदी धीमताम अथवा वैस्टमों के घर में ही जन्म होगा तो भक्त की परिवार में जन्म होगा यह तद ही दुरलब तरम लोगे जन्म दीद सम इस प्रकार का जन्म दुरलब तर है कि भक्त के परिवार में ही जन्म हो तो इस प्रकार से भक्ती का प्रसिक्षण प्राप्थ होगा जन्म से ही आपको भक्ती का प्रसिक्षण प्राप्थ होगा तत्रतम बुद्धी सेंजोगम लबते पौरवदेहिकम तो पिछले जीवन के जो बुद्धी के संसकार हैं अगले जीवन में आप को सोता अपराप्थ हो जाते हैं यतिते चात अतोभोया संसे धो कुरुनंदन और उसके आगे आप फिर और प्रियास करेंगे बढ़ने का तो इस प्रकार से चाहे कई जनम लगें लेकिन आप धीरे धीरे आप भगवान की प्राप्थी की दिसा में आगे बढ़ेंगे अगर इस जीवन में पूरी सिफलता मिलकी बहुत अच्छा है नहीं तो यहां सिमती कृष्णा देवी ने सरी छोड़ा है तो उनके लिए भी हमारी यही प्राप्थना है कि कृष्णा अपने चरनों की दिसा में उनको गती प्रदान करें तो आपको भी भगवान के चरनों की दिसा में गती प्राप्थ होगी और आपको मती प्राप्थ होगी भागवान के चरणों के प्रती तो ये जो है बहुत सरल विदी हमने जो आपको बताई है कि हरे किर्शन मंतर का जाब करिये इसमें सोला नाम है कोई दिकत नहीं है एक छोड़ा बच्चा भी जो है ये सोला नाम याद कर सकता है ये आपको कोई परिशानी है सोला नाम बहुत सरल है इस सरल कुछ भी नहीं है पांच-पांच साल के बच्चे भी माला पर जब करते हैं हमारे संपर्ग में ऐसी भी बच्चे हैं पांच-पांच साल के बच्चे हैं माला पर जब करते हैं कौमार आज रेत प्राग्यो धर्मान भागवतानी है, कौमार का मतलब पांच वर्ष के वस्था से ही बुद्धिवान बिक्ति को भागवत धर्मों का भियाज करना चाहिए, तो पांच वर्ष के वस्था से ही शुरू कर देना चाहिए, कि पांच वर्ष के वस्था में जेव कर देना चाहिए अनिश्चत है आप यह मैं सोचिए कि अब तो हमको मिल गया है तो 20 साल और 40 साल तो निश्चत हम जीवित रहेंगे ऐसा कुछ भी नहीं है निश्चत नहीं है तो बहुत बड़ा लाव होने वाला है इसके लिए आप जो है इसके लिए लोब करिए आपके अंदर लोब होना चाहिए इस बात का कि आप कितना अधिक से अधिक नाम का आप संग्रह करें तो यह हमारी आपसे प्राणतना है यह हमारी आपसे याचना है यह हमारे आपसे भिच्छा है हरे किष्णा धन्यवाद हरे किष्णा तो आप सबो को जो प्रभुजी न्य शिक्षा दी है और एक चीजह आपने कभी भी नहीं देखी होगी सब कुछ ना कुछ मांगते हैं पर प्रभुजी ने आप से एक चीज मांगा है कि हरेकिष्ण वहाय मंधर का जाथ किजी तो सभी वेदिक शास्टरों में धर्मिक शास्टरों में इसी का वर्णन है हमारे पास परतेक्स पर्मार्ण है इन सबों का आप कभी आएंगे मंदीर तो प्रश्न कर सकते हैं यह सब प्रश्न के उपर ही आंदोलन आधारिद है हमारे हर प्रश्न का उत्तर मिलता है वेदिक सास्रों के आधार के उपर तो इस महामंद्र का जाप अगर आप करते हैं जासा कि आपको सुंदर उधारणा के साथ प्रभुजी ने बताया है, तो वो आज जो स्रीमती कृष्णा देवी जो मेरी भेन है और मेरी माता की तरह उन्होंने सने दिया है, तो उनका भी सफल आज का दिन पूर्ण होगा और आपका भी जीवन मंगल में होगा, इसलिए प्रभुजी के आसिरवचन के लिए हम धन्यवाद करते हैं और एक बार हरे कृष्ण महामंत्र का उचारन करेंगे और एक बार, हरे कृष्णा, हरे कृष्णा, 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 हरे हरे, हरे राम, हरे राम, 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 हरे हरे, और एक-एक पुस्तक भी यह जो है आप सब लीजिए जो एक परिवार में एक पुस्तक भोत है आप दूसरों को भी दे सकते हैं पढ़के भी वैसे भी और इसमें एक आवश्चक सूचना लिखिए कि आज का प्रवचन आप YouTube.com पर भी सुन सकते हैं इसके लिए आप YouTube पर सर् सोख सभा स्रीमती कृष्णा देवी 27 अपरेल तो हमारे लिए हमेशा इसमृती रहेगी इसमृती रखनी चाहिए क्योंकि हमारी प्रिये है सबकी वही बाद में पता लगता है जाने के बाद कि हम कितना याद रखते हरे किश्णा अगर कृष्णों का याद नहीं रखते त तो फिर हमें याद रखना पड़ता है जो हमारे प्रिये जन्म है तो हरे कृष्णा है